हलो फ्रेंड्स मैं प्रिया जैन कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत है अपने ही यूट्यूब चैनल नेजर के अन्वास में दोस्तों आज मैं आपसे विंटर्स के एक बहुत ही खुबसूरत फ्लावरिंग प्लांट इस टॉक के बारे में बात करूंगी आप देख पा रहे हैं कि इस टॉक के कितने सारे संदर फ्लावर हैं और आज मैं इसी के बारे में आपसे बात करूंगी दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि विंटर्स के प्लांट की पॉटिंग सॉयल किस तरीके से बनानी है तो प्लांट की potting soil तो सभी की एक तरीके से ही बनती है कोई भी सीजनिवल जो प्लांट होते हैं सबकी potting soil का मेथड एक जैसे ही होता है लेकिन चुकि यह heavy flowering plant है तो आपको जो इसका potting soil बनाना है उसमें बर्मी कंपोष्ट की मातरा बहुत ज़्यादा देनी है इसकी जो खुराक होती है वो भी ज़्यादा होती है क्योंकि अगर यह heavy flowering करेगा तो इसकी खुराक भी बहुत ज़्यादा होगी तो इसलिए दोस्तम इसकी जो आपको potting soil में आपको हर 15 दिन में बर्मी कंपोष्ट और बॉन मील तो देते रहिए liquid fertilizer आपको हर 10 दिन में इसमें देना है तो सबसे पहले इसकी potting soil के बारे में हम बात करते हैं potting soil आपको इस तरीके से बनानी है कि आप दो पार्ट बर्मी कंपोष्ट, बॉन मील उसमें बज़री या रेट जो भी आप बोलते हैं construction वाली वो mix कर सकते हैं और आप इसमें और भी जो आप अपना organic rich matter देना चाहते हैं वो दे सकते हैं और अपनी garden soil मिलाए तो इसकी potting soil बना सकते हैं आप इसकी seed भी लगा सकते हैं इसे cutting से भी grow कर सकते हैं लेकिन यह जो cutting से है वो बहुत अच्छे से growth करता है और बहुत जल्दी growth करता है seedling के बारे मैं बात करूंगी दोस्तों जो इस seasonable plant है आप उनकी seedling कर लेजिए लेकिन seedling इनकी बहुत ज़्यादा growth नहीं करती मैंने इस बार इनकी plant की seedling कीती लेकिन मुझे अच्छा result नहीं मिला आप चाहे कितने भी important seed करें लेकिन उन्हें वह बहुत ही कम उनका germination होता है और germination हो भी जाता है तो इस plant को growth करने में बहुत कम टाइम बहुत जादा टाइम लगता है जब तक तो हमारे winter का season जनी चला जाता है तो अगर आप इन सुन्दर flowers का मज़ा लेना चाते हैं तो या तो आप इन्हें डिरेक नर्सीडी से लाके healthy plant लाके लगाई या फिर आप इनकी cutting लाके लगाई और आप दो-तिन कि आप जो winter का season वाले plant होते हैं आप उन्हें nursery से लाके लगाएं तो जादा बहतर होगा क्योंकि बहुत कम टाइम के लिए flower हमारे पास होते हैं तो इनका फिर मज़ा भी ना ले पाएं तो इन्हें लगाने का फायदा ही क्या कि आप इनकी care भी इतनी करें और फ्लावरिंग आपको मिले भी ना तो फिर उसका कोई लगाने का फायदा ही नहीं है तो आप इन्हें nursery से लाके direct लगाएं तो जब आप इन्हें लाका लगाएं तब तो आप इन्हें बहुत ज़्यादा खाद ना दें लेकिन जैसे आपके मिट्टी में ये adjust हो जाएं जब आपके तो आप इसे जगह रखे जहां इसे कम से कम तीन से चार गंटे की अच्छी sunlight मिले वनना इस क्या होगा इसकी जो पतिया है वो तो growth करती रहेंगी लेकिन इसमें words भी आएंगे लेकिन flowering अच्छी बंचेज में नहीं होगी जब flowering नहीं होगी तो फिर इसे लगाने का बलकि चार गंटे की sunlight आराम से मिले अच्छी दूप मिले लेकिन बहुत ज़्यादा दूप बाले अरिया में भी इसे नहीं रखना है क्योंकि विंटर्स की दूप इन्हें अच्छी लगती है तो जहां तीन से चार गंटे की दूप आती हो आप इन्हार रखिए वनना इसक विमारी लगेगी ही नहींगे सथीं नहीं अगर अब आप नहीं बी कर पाते हैं अगर विमारी अटक हो पो बी जाता है तो आपको हर तीन दिन में नीम औरे करना है नीम और से नहीं जाता तो आप कोई भी अच्छी मेडिसन जो प्लांट पर करने के आती है वो लेकर हर तीन दिन पर कीजिए तो जिसे की जल्दी और प्लांट पर आपका इनका अटेक ना फैरे अब बात करते हैं दोस्तों इनकी जैसे कि आपको कोई फ्लावर सूग आ coconfon की साथ की साथ हट आते रहे एपको इस यह जैसे है फ्लावर के सारे फ्लावर अच्छे से ब्लूं कर्ना स्विक्त को पूरी सटांथ पूरी स्टाम को नहीं काट थी बैकत सी को साफके से alguien को रखा नहीं दोस्यyes ऐसे ट्लभष की अप की उसी को अचताना है आप पूर स्थाइब एक या दो फ्लावर सुका है तो आपको पूरी फ्लावर नहीं अटाने तो दोस्ता यह थी इसकी पॉर्टिंग स्वाइल कि वुट्र के प्लांट है तो इनने वाटर के रिक्राइलमेंट तो बहुत कम होती है और वौटर को मिला के हर साथ दिन में देते रहें तो इसको वाटर की requirement भी ज्यादा नहीं होती है आपके प्लाइंट की growth के according Bott के size के according आप इनमें watering कर सकते हैं बहुत ज्यादा सूखना भी नहीं देना अपने ब्लाइंट को बहुत ज्यादा गिसोगी गीला भी नहीं करना है आपकी मिट्टी में हल्की सी नमी बने रहने चाहिए आचा करती हूं दोस्तों आपको मेरे दीवी जानकारी पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और संदों संदों फ्लावर को अपने गार्डम लाकर